पूरी तरह से रहस्यों से बरी हुई है और हमारी इस दुनिया में ऐसे कई रहस्य में घटनाय भी घट चुकी है जिनके रहस्यों से आज भी परदा नहीं उट पाया है यह सारे रहस्य आज भी अंसुल्जे है और ऐसे ही एक रहस्य में घटना के बारे में हम आपको इस वीडियो में बताने वाले है जो 1900 के वक्त जैनिटी ट्रेन के साथ हुई थी जिसमें यह ट्रेन अच्छानक से गायब हो गई और इसमें मौजूद सभी यात्री रहस्य में तरीके से लापता हो गए जिनका कोई भी पता नहीं चल पाया लेकिन इस घटना पर बहुत से लोगों का कहना था कि यह सारे लोग और यह ट्रेन समय यात्रा करके वक्त के पीछे चले गए पर आखिर लोग ऐसा क्यों कह रहे थे क्या यह ट्रेन सच में समय यात्रा करके वक्त में पीचे गई थी या फिर यह बस लोगों की मनगड़त कहानी थी यह घटना सन 1911 रोम की है जब एक ट्रेन बनाने वाली इटालियन कमपनी जिसका नाम सेनेटी था इस कमपनी ने एक लगजरी ट्रेन तयार की थी इस ट्रेन को लगजरीस बनाने के लिए इसके अंदर कई सारे सुईधाय दी गई थी इस ट्रेन को उस समय के सबसे बहतरीन तकनीक से बनाया गया था और इस ट्रेन के पहले यात्रा के लिए 106 लोगों को चुना गया था जो इस ट्रेन के आने जाने तक का पूरा सफर तैगर प्रेशन तक जाएंगे और वापस अपने स्टेशन में आ जाएंगे यह बस एक ट्रायल यात्रा थी इसलिए इन सारी यात्रियों को मुफ्त टिकिट डी गई थी इन सभी यात्रियों के लिए ट्रेन में खाने पीने की सारी विवस्ताएं की गई थी क्यूंकि बात में जब यह लोग ट्रेन से उत्रे तो इस ट्रेन की तारीफ करें और यह ट्रेन लोगों के बीच लोग प्रियों हो और ट्रेन की यह तारीफ सुनकर कई सारे लोग इस ट्रेन पर सफर करें ऐसा इस ट्रेन कंपनी ने सोचा था और फिर 14 जुलाई 1911 को इस ट्रेन ने अपनी पहली यात्रा शुरू की जो बहुती सुन्दर पहाड़ियों से होकर गुजरी कई सारे लोगों की नजर इस ट्रेन पर थी कई लोग इसे बाहर से भी देख रहे थे अब तक सब कुछ ठीक चल रहा था लेकिन आगे चल कर इस ट्रेन को अपने सफर के दोरान लैंबर्डी के पहाड समय बने सुरंग से गुजरना था और यह सुरंग आदा किलो मिटर लंबी थी जो कि उस समय सबसे लंबी सुरंगों में से एक थी और जब ट्रेन उस सुरंग से गुजरी तो बहुत से लोगों ने ट्रेन को अंदर जाते देखा लेकिन उसके बात से किसी ने भी उस ट्रेन को बाहर आते हुए नहीं देखा यह ट्रेन सुरंग के अंदर तो गई लेकिन काफी समय इंतजार करने के बाद भी जब यह ट्रेन बाहर नहीं आई तब इसकी जाच की गई लेकिन सुरंग के अंदर कोई भी ट्रेन मौजूद नहीं थी इस घटना के बाद रेल करमचारियों और पुलिस ने भी इस ट्रेन की काफी च्छानबिन की लेकिन इस ट्रेन का कोई भी नामों निशान उन्हें नहीं मिल पाया और ना ही किसी ने भी इस ट्रेन को सुरंग से बाहर आते हुए देखा और हैरान करने वाली बात तो यह थी कि यह सुरंग सिर्फ आदा किलोमीटर लंग भी थी और ना ही इस सुरंग के अंदर कोई और दूसरा रास्ता था ऐसे में यह ट्रेन और इसके सारे यातरी अचानक कहा गायब हो गए यह बात सबको हैरान कर रही थी और सभी इसी बात से परेशान थे। ऐसे में जाच के दोरान दो लोग मिले। जिनका दावा था कि वर्ट रेन के यात्रियों का हिस्सा थे। इन दोनों ने एक इतालियन प्रेश में दिये गये इंटरव्यू में बताया कि ट्रेन सुरंग में जाते ही काफी धीमी हो गई थी। और धीरे धीरे धुवे के सफेद बादल में गायप होने लगी ऐसे में यह दोनों विक्ति घबरा कर रेन से बाहर नीचे कूट गए जिसके बाद यह दोनों विक्ति बेहोश हो गए और इने कुछ भी याद नहीं था और इन दोनों की बाते लोगों की बीच चर्चा का विशय रही रेन की कोई भी सबुत नहीं मिल पाने पर इस घटना के बाद रेल यातायात अधिकारियों ने इस सुरंग को हमेशा के लिए बंद कर दिया राके चल कर वर्ल्ड वार टू के दवरान प्लेन से इसके उपर एक बं गिराया गया था जिसकी वज़ा से यह सुरंग नश्ट हो गई लेकिन इस घटना की कहानी यही खतम नहीं होती बलकि इस से जुड़े इत्यास के ऐसे बहुत से दावे हैं जो इस ट्रेन को और भी रहस्य में ही बनाते हैं जैसे प्राचीन युग में मोडेना के भिख्शो द्वारा मत्यकालिन युग में जर्मनी रोमान या इटली जैसे देशों में ट्रेन जैसे चीजों को देखने का दावा मिलता है जबकि उस समय याथा याथ का साधन स्रिप घोड़ा होता था इन सारे बातों से कई सारे लोगों ने यह दावे किये कि यह जैनेटी ट्रेनी है जो समय यातरा करके वक्त में पीचे चले गई है इसके अलावा ट्रेन में मौजुद किसी यातरी के रिष्टेदार ने जब पुराने पुरा लेखों को देखा तो उसे 840 का एक अस्पताल का रिकॉर्ड मिला जिसमें उस रिकॉर्ड के अनुसार एक दिन में एक साथ ही 104 लोगों को उस अस्पताल में भरती किया गया था सभी लोग अजीबो गरीब कपड़े पहने हुए थे और सबकी हरकते अजीबो गरीब थी और भरती किये गए मरीजों में से किसी एक के पास एक सिगरेट का डबा था जिसमें 1907 लिका हुआ था और यह डबा आज भी मैक्सिकन के एक संग्राले में संरक्षित किया गया है इसके बात से यहां माना चाने लगा कि यहां 104 लोग जो अस्पताल में भरती हुए थे वहां दरसल जैनेटी ट्रेन से गाइप हुए लोग है जो समय यात्रा में फसकर 1840 में पहुँच गए थे जैनेटी ट्रेन से जुड़ी एक और घटना 29 अक्टोबर 1955 को यूकरेन के एक छोटे सहर जावालीची पर घटी जब ड्यूटी पर मौजूद एक सिगनल मैन ने एक पुराने ट्रेन को पट्री पर धीरे धीरे चलते देखा जबकि उस समय किसी भी ट्रेन के चलने का समय उनके पुस्तक पर मौजूद नहीं था सिगनल मैन के अनुसार इस ट्रेन का इंजन जैनेटी कमपनी का था और इसमें कोई भी ड्राइवर मौजूद नहीं था ट्रेन के डिब्बे, खिड़किया, परदे सब लगे हुए थे और कुछ समय बाद ट्रेन अचानक से कायब हो गई यह सारी घटनाए और इससे जुड़े सारे दावे यही बताते है कि जैनेटी ट्रेन ने उस गुफा में समय यात्रा की है और ट्रेन में मौजूद सभी यात्री एक टाइम लूप मतलब समय यात्रा में फज गए कुछ लोग यह भी मानते हैं कि यह एक पैरलर यूनिवर्स की घटना हो सकती है जैनेटी ट्रेन की यह घटना कुछ लोगों के अनुसार एक सच्ची घटना है जिसे वह सारे लोग समय यात्रा से जोड़ कर देखते हैं लेकिन कुछ लोगों के अनुसार यह स्रीप एक मनगड़त कहानी है जैनेटी ट्रेन की घटना पर संदे करने वालों का सबसे बड़ा कारण तो यह है कि इस घटना को लेकर जितने भी आर्टिकल्स इंटरनेट पर मवजूद है वा कुछी साल पुराने है और अगर यह बात सच होती तो सौ से अधिक लोगों का इस तरह रहस्यमई तरीके से गायप हो जाना मानव इतियास की सबसे बड़ी घटनाओं में से एक होती और इसके अलावा सेनिटी ट्रेन से जुड़े अन्यदावे जैसे मोडेना भिक्षुकों को ट्रेन दिखना 1840 में 1714 लोगों का अस्पताल में भरती होना या फिर मैकसिकन संग्राले में सिग्रेट की डिब्बे का रखा होना इन सारे दावों की तकता जानकारी इंटरनेट पर कही पर भी मौझूद नहीं है और अगर बात समय यात्रा की हो तो विज्ञान के अनुसार यह संभव है लेकिन यह भी सच है कि फिलाल इनसानों के पास समय यात्रा करने की कोई भी तकनिक मौझूद नहीं है इस घटना और इन सारे दावों को लेकर आपकी क्या राय है हमें कमिन में जरूर बताए